क्या JJP में हो जाएगा इनेलो का विलय? क्या ढाई साल में खत्म हो जाएगी इनेलो? क्या दो हज़ार चौबीस में खत्म हो जाएगा इनेलो का वजूद? कभी हरियाणा की सत्ता में राज करने वाली Indian National LokDal के दिन इन दिनों कुछ अच्छे नहीं चल रहे हैं। सत्रह साल में इनेलो सैंतालीस सीटों में से केवल एक सीट पर आकर सिमट गई है, वो भी पार्टी के सर्वेसर्वा अभय चौटाला खुद ही इनेलो के इकलौते विधायक बन पाए। यही कारण है कि अब परिवार के लोग ही इनेलो के वजूद के खत्म होने की भविष्यवाणी कर रहे हैं। जी हां, JJP नेता एवं इनेलो प्रमुख ओपी चौटाला के छोटे पोते दिग्विजय चौटाला ने ढाई साल में इनेलो के खत्म हो जाने का दावा किया है। इनेलो से इतर अपनी अलग राजनीतिक गाड़ी लेकर चल रहे दिग्विजय चौटाला ने ट्विटर पर पोस्ट करते हुए लिखा कि अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक इनेलो का JJP में विलय हो जाएगा। यानी लगभग तीन साल पहले इनेलो से निकली पार्टी JJP अगले तीन साल के अंदर इनेलो को ही खुद में समाहित कर लेगी। दिग्विजय के इस दावे पर मीडिया ने बड़े भाई और डिप्टी सी एम Dushyant Chautala से सवाल किया तो दुष्यंत मुस्कुरा उठे। अपनी पुरानी और दादा की पार्टी को लेकर दुष्यंत ने क्या कहा, सुनिए।
ने कहा है और कुछ सोच के कहा होगा, और हम तो पहले ही कहते आए हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। लोग हमारा विलय बीजेपी में कराने की बात करते हैं, पंजाब में तो उनका विलय जिनके विरोध में वो थे उनके साथ होता दिख रहा है। वो दिन दूर नहीं जिस तरह लोग छोड़ छोड़ कर उनको जा रहे हैं और हमारे पास और मजबूती से आ रहे हैं। मैं मानता हूं कि दिग्विजय ने जो बात आज कही है दो हज़ार चौबीस पे, उस पे हम अमल करवाने का भी काम करेंगे।
चलिए अब जरा नजर मार लेते हैं कि आखिर साल दो हज़ार में सत्ता में आने से लेकर अब तक इनेलो के कितने विधायक रहे, किस प्रकार साल दर साल इनेलो की सीटें घटती रही और वोटर भी चश्मे से किनारा करते रहे। साल दो हज़ार के विधानसभा चुनाव में इनेलो नब्बे में से कुल बासठ सीटों पर चुनाव लड़ी और उसकी झोली में लोगों ने सैंतालीस सीटें डालकर हरियाणा की कुर्सी पर बैठा दिया। तिरालीस दशमलव छह आठ प्रतिशत लोगों ने इनेलो में अपना विश्वास जताया और ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री बने। लेकिन ठीक पांच साल बाद हुए अगले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने इनेलो को सियासत के दंगल में पटखनी दे दी और सरकार बनाने में कामयाब रही। इस चुनाव में कांग्रेस ने सतासठ सीटें जीती, जबकि सत्ता का सुख भोग रही इनेलो को महज नौ सीटें ही नसीब हुई और अब की बार इनेलो के वोट शेयर में भी करीब बीस प्रतिशत की बड़ी गिरावट दर्ज हुई।
दो हज़ार पाँच के बाद दो हज़ार नौ में हुए अगले विधानसभा चुनाव में फिर से इनेलो ने सत्ता की चाबी अपने हाथ में लेने के लिए हाथ पैर मारने शुरू कर दिए, लेकिन अब की बार भी हरियाणा की जनता ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा में ही अपनी आस्था दिखाई और एक बार फिर कांग्रेस की सरकार बनाकर इनेलो को विपक्ष में बैठा दिया। इनेलो ने चुनाव तो मजबूती से लड़ा, लेकिन केवल इकतीस सीटें ही नसीब हुई। दो हज़ार चौदह के विधानसभा चुनाव से पहले ओम प्रकाश चौटाला और उनके बड़े बेटे अजय चौटाला जे बी टी भर्ती घोटाले में दोषी ठहराए गए और उन्हें दस दस साल की जेल हो गई। बिन पिता और भाई के चुनावी मैदान में उतरे अभय चौटाला ने सिंपैथी वोट लेने का भरसक प्रयास किया, लेकिन इनेलो फिर उन्नीस सीटों पर ही सिमट गई और वोट प्रतिशत भी दो परसेंट गिर गया। अब सबसे बड़ा झटका इनेलो को दो हज़ार उन्नीस चुनाव से पहले लगा। पार्टी के मुख्य चेहरों में से एक Dushyant Chautala को अनुशासनहीनता के चलते इनेलो से निकाल दिया गया, तो दुष्यंत और दिग्विजय ने अपनी अलग सियासी पार्टी बना ली, जिसका खामियाजा विधानसभा चुनावों में इनेलो को भुगतना पड़ा। इनेलो केवल एक सीट पर सिमट गई। अभय चौटाला ही चुनाव जीत पाए और पार्टी को केवल दो दशमलव सात एक प्रतिशत वोट ही हासिल हुए। अब अगला विधानसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में होगा और दिग्विजय चौटाला के इस ट्वीट ने सियासी गलियारों में खलबली मचा दी है। हर जगह एक ही सवाल है, क्या सच में इनेलो JJP में मिल जाएगी? क्या चौटाला परिवार सियासी रूप से एक हो जाएगा? क्या ओम प्रकाश चौटाला और अभय चौटाला दुष्यंत के मंच पर आएंगे? इन सवालों का जवाब तो दो हज़ार चौबीस चुनाव से पहले ही मिल जाएगा, लेकिन ओम प्रकाश चौटाला और अभय चौटाला दिग्विजय के बयान पर क्या पलटवार करते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। सुधीर पांडे के साथ मोहिंदर भारती, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।